साथियों, लोक तंत्र में राज नीती अलग-अलग वीजन को देश के सामने रखने का एक माध्यम होती है। लेकिन हर वीजन का, हर विचारधारा का मकसद एक ही होता है गुड गवरनन्स और देश वास्यों की सेवा। पॉलिटिक्स में प्रतिशपर्दा हो सकती है, लेकिन सत्रुता नहीं होती, आखिकर हम एक ही देश के लोग हैं, एक ही समाज का हिस्सा है। लेकिन दुर्भाग्य से आज वीपक्ष ने अपनी एक ही पहचान बना ली हैं। हमें गाली देना, हमें नीचा दिखाना, बावजुद इसके हम एंडिये के सभी साथ्यों ने हमेशा देश को दलों के हित से उपर रखा है। हमने राजनितिक, सोहार्द और सालिंता को बनाए रखने के लिए प्रयास किये है। ये एंडिये सरकारी है, जिसने प्रणवदा को भारत रत्न दिया, जो जीवन पर कॉंग्रेस पर रहे थे, लेकिन हमें उन्हें ये सनमान देने में संकोच नहीं किया। ये एंडिये सरकारी है, जिसने मुलाहम सी यादव, शर्दत पवार, गुलाम नभी आजार, तरुन गोगोई, एम सी जमीर, मुझफर बेग, ऐसे अनेक नेताओं को, जो राजनितिक दरश्टी से हमारे साथ नहीं है, हमारे खिलाब है, हमने पदमसब मान दिया है उन ये नेताओं भी कभी बीजे पी या एंडिये में नहीं थे, लेकिन हमने देश सेवा में उनके लंबे योगदान को स्विकार किया, उसे समरा, उनने सम्मानित किया, लोग तंत्र की ये मुलभावना एंडिये की कारिशली में आपको हर जगत दिखेगी, इस समय भारत G20 समिट को होस्ट कर रहा है, इससे जुड़े आयोजन देश के हर राजय में, हर हिस्से में हो रहे हैं, हमने इन आयोजनों को बेन्यू ताइक करते समय, कभी ये नहीं सोचां कि किस राजय में कौन सी पार्टी की सरकार है, कोरोना के समय भी मैंने लगातार सभी राजयों के मुख्यमंत्रियों के साथ व्यक्तिगत समवात किया, मिटिंग की कौन मुख्यमंत्रिक किस पार्टी का है, ये विचार कभी हमारे बीच नहीं आया, इसी तरह आप उन दिनों को भी याद करिये, जब बाशा, लेंग्वेज, लोगों को बांटने के एक टूल के तौर पर इस्तिमाल होती थी, लेकिन NDA सरकार की सोच देखिए, NDA सरकार ने मात्रु भाषा को बल दियना शुरू किया, और आज भाषा उसके माध्यम से, मात्रु भाषा के माध्यम से, मेरे युवाँ डॉक्टर और इंजियर बने, इसका आउसर देने का जरिया भाषा बन रही है, हमने हमारी विरासत को, दरोहरों को, ग्लोबल बनाने के लिए लगातार प्यास किये हैं, यहाँ पर कई हमारे साथियों ने इसका उलेक किया, आज योग वैश्विक एक्ता का एक माध्यम बन गया है, आज मिलेट्स एक ग्लोबल ट्रेंड बन रहा है, श्री अन्न की चर्चा हो रही है, और इसका लाग हमारे हर खेत्र के छोटे-छोटे किसानों को मिल रहा है, हम देश के लोगों को जोडते हैं, वो देश के लोगों को तोडते हैं,